नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आपका आज deled second semester के अंतर्गत चैप्टर नंबर थ्री का वीडियो नंबर टू यानी आपकी एक्सरसाइज के क्वेश्चनों को डिस्कस कराने वाले हैं यहाँ पर। इससे पहले चैप्टर वन, चैप्टर टू आपको ऑलरेडी डिस्कस करा दिए गए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जाकर के देख सकते हैं और अपने एग्जाम्स में अच्छे से अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से सब वीडियो को मेरी देखते हैं तो आप 25 में से 25 नंबर ला सकते हैं। जैसा कि आपको पता है आपके एग्जाम्स में ज़्यादा टाइम नहीं है, आपके दिसंबर में एग्जाम्स होने वाले हैं, तो आपको उसकी अच्छी तरीके से तैयारी करनी है। तो चलिए आज एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे। तो एक्सरसाइज पर हम चलते हैं। तो ये एक्सरसाइज है और इसके अंतर्गत आपको देखिए पहला ही क्वेश्चन दिया हुआ है कि आपको सजातीय और विजातीय व्यंजकों के बारे में जानकारी बतानी है, इसमें से छांटने हैं। सजातीय व्यंजक मैंने आपको बताया था कि एक्स आएगा, एक्स ले सकते हैं या हम उसमें वाई ले सकते हैं, बट दोनों को साथ नहीं ले सकते। विजातीय व्यंजक में क्या है, इसमें हमें एक्स भी लेना है, इसमें हमें वाई भी लेना है, दोनों साथ साथ लेने हैं। तो देखिए इसी से आप पहचान सकते हैं, आसानी से आप बता सकते हैं कौन सजातीय कौन विजातीय है। पहला अगर आप इसमें एग्जाम्पल देखेंगे, लिखा हुआ तो x square two y plus में थ्री, इसमें आप देखेंगे देखिए इसमें वाई भी आया हुआ है, इसमें एक्स भी आया हुआ है, तो ये दोनों कंडीशन ये किस में आते हैं दोनों, तो ये दोनों आते हैं विजातीय व्यंजक में। तो पहले वाले का आंसर क्या हो जाएगा, विजातीय व्यंजक हो जाएगा। इसी प्रकार से आप क्वेश्चन नंबर दो देखिए, और क्वेश्चन नंबर दो में क्या कहा हुआ है, दो ये जो आपका लिखा हुआ है देखिए इसमें लिखा हुआ है फाइव एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में टेन। तो देखिए ये इसमें हमने एक्स का ही प्रयोग करा है, यहाँ भी एक्स यहाँ भी एक्स, तो ये हमारा सजातीय व्यंजक हो जाएगा। तो इसी तरीके से लिखना आपको सजातीय व्यंजक हो जाएगा, जिसमें एक्स, एक्स या वाई एक ही चीज़ यूज करी जाएगी तो वो सजातीय होगा, इसमें दोनों यूज करी जाएंगी वो विजातीय होगा। नंबर तीन में भी आप देख सकते हैं, इसमें नंबर तीन एग्जाम्पल में यहाँ पर भी एक्स का ही प्रयोग करा गया है, तो ये भी सजातीय व्यंजक होगा। इसके बाद आप देखें नंबर चार, नंबर चार में भी सजातीय व्यंजक ही है, क्योंकि इसमें बाई बाई का ही यूज करा गया। मैंने क्या कहा, या तो आप एक्स का यूज कर लीजिए या ऑब्लिक में बाई का यूज कर लीजिए, पर आप दोनों को एक साथ यूज नहीं कर सकते सजातीय व्यंजक के अंतर्गत। अब ऐसे क्वेश्चन नंबर आप अगर पाँच देखेंगे तो ये दोनों इसमें यूज कर लिए, इसने एक्स भी यूज कर लिया, इसमें वाई भी यूज कर लिया, क्योंकि इसने लिखा क्या है, इसने लिखा है एक्स स्क्वायर, इसने पहले लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर, ठीक है, फिर प्लस में वाई स्क्वायर लिखा हुआ है और प्लस में लिखा हुआ है टू एक्स। तो इसमें देखिए, इसमें देखो वाई भी यूज कर लिया, एक्स भी यूज कर लिया, जब दोनों यूज कर लिए तो ये आएगा विजातीय में, ठीक है।
इसी प्रकार से आप नेक्स्ट में देखेंगे नंबर सिक्स, और सिक्स में भी आपका दोनों यूज करा गया है इसके द्वारा, तो ये भी विजातीय व्यंजक हो जाएगा। ठीक है, इनका आप आंसर आपको मिलाना है तो इसमें एक्सरसाइज के आंसर दिए हुए हैं, यहाँ नीचे जा कर के आप इन्हें चेक कर सकते हैं। पहला हमने बताया आपको विजातीय व्यंजक है आपका, फिर सजाती सजाती सजाती, लास्ट वाला आपका विजातीय व्यंजक था। ठीक है, तो नंबर चार यहाँ पर था। नंबर चार के बाद इनका जो नंबर पाँच है वो इसमें ही होगा। अभी देखो ये बताते हैं, ये ये देखिए विजातीय व्यंजक, विजातीय व्यंजक, ये दोनों विजातीय व्यंजक थे आपके, ये मैंने आपको बताया। आप आंसर माला मिला लीजिए अपनी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दो। देखिए क्वेश्चन नंबर दो में क्या कहा हुआ है इन्होंने, देखिए इन्होंने बोला है कि क्वेश्चन नंबर दो के अंतर्गत कहा है कि इन्हें हमें क्या करना है, इनको हमें जोड़ना है। तो मैंने देखो कहा, जैसे इसमें लिखा हुआ है टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस में फाइव एक्स माइनस का नाइन, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर वाला पद एक्स स्क्वायर के पद के नीचे रखिए, जोड़ने का तरीका ये है। तो माइनस का एक्स स्क्वायर दिया हुआ है तो माइनस का एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर के नीचे लिख दिया, फिर प्लस में सेवन एक्स दिया हुआ सेवन एक्स लिख दिया, फिर इसने दिया है कि प्लस का थ्री, तो प्लस का थ्री दे दिया, ठीक है। अब इसमें देख लीजिए, इसमें आपको जोड़ना है तो माइनस का नाइन है, प्लस का थ्री है, तो माइनस का सिक्स बच जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पे ये कितना हो जाएगा, प्लस का प्लस का ये हो जाएगा ट्वेल्व एक्स, ट्वेल्व एक्स, और यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर। तो आपका आंसर आ जाएगा x square plus twelve x minus का सिक्स, यही आपका आंसर होगा। आप चाहे तो उत्तरमाला में मिला लीजिए, देखिए उत्तरमाला में आप देखेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस का ट्वेल्व एक्स माइनस का सिक्स, यही आपका आंसर आना चाहिए। तो इस तरीके से आप इसे जोड़ सकते हैं आसानी से, इसे आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री में भी आप इन्हें जोड़ सकते हैं, दोनों को जोड़ने के लिए कहा है इन्होंने, जैसे सिक्स एक्स स्क्वायर और प्लस में थ्री एक्स प्लस का नाइन, इसके बाद आपका दूसरा जो व्यंजक दिया हुआ है वो दिया है एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पहले एक्स, बट एक्स मत रख देना, पहले एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर ही रहेगा, प्लस का टेन, इसमें आपको जोड़ना है। तो आप इसे जोड़ेंगे आसानी जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया उन्नीस प्लस ये हो गया आपका फोर एक्स, ठीक है, और ये आपका हो गया सेवन एक्स स्क्वायर, यानी seven x square plus four x plus nineteen, ये आपका आंसर हो जाएगा। देख लीजिए seven x square plus four x plus nineteen, यही आपका आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप आंसर अपना मिला सकते हैं। इसी प्रकार से आप क्वेश्चन थ्री आप कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री तो मैंने करा दिया, क्वेश्चन नंबर फोर भी आप इसे जोड़ना है तो इसे आप जोड़ सकते हैं आसानी से। देखिए इसमें लिखा हुआ है थ्री एक्स प्लस का नाइन है, ठीक है, प्लस का नाइन, थ्री एक्स प्लस का नाइन हो गया। इसके बाद इन्होंने जुड़वाया कि बाई वाला पद जोड़िए, तो देखिए अब इसमें एक्स का पद तो है नहीं जो एक्स के नीचे रख दें, पर चर है। देखिए ये सेवन एक्स चर है ना, तो इस सेवन एक्स को हम इसके नीचे रख सकते हैं और माइनस का लिख सकते हैं फाइव बाई। इनको हमें क्या करना है, जोड़ना है। इन्होंने कहा जोड़ रही है, जोड़ लीजिए। थ्री एक्स तो थ्री एक्स ही रहेगा वैसे ही वैसे, प्लस में ये हो जाएगा कितना सिक्सटीन और ये हो जाएगा माइनस का फाइव बाई। अब इसे जब सॉल्व करेंगे तो इसे बराबर में एक एक टर्म और इसका रह गया एक पद लिखने के लिए किस तरीके लिखेंगे, तो थ्री एक्स माइनस का फाइव बाई पहले लिख देंगे, फिर में लास्ट में अचर पद को ले जाएंगे। इस तरीके से थ्री एक्स माइनस का फाइव बाई प्लस का सिक्सटीन, यही आपका आंसर होगा। आप चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर कितना था, क्वेश्चन नंबर है ये आपका फोर, फोर क्वेश्चन नंबर निकालिए। तो देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ थ्री एक्स माइनस का फाइव बाई प्लस का सिक्सटीन, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। इसके बाद आप क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव को देख लीजिए। तो फाइव को भी आपको जोड़ना है, तो इसे भी आप जोड़ सकते हैं। देखिए लिखा हुआ है फाइव एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स प्लस का फाइव। ठीक है, इसके बाद आपको बाई वाला जो पद लिखा हुआ है उससे पहले आप अचर को पकड़ लीजिए और अचर को यहाँ रखिए सेवन। ठीक है, ये रख दिया हमने कितना सेवन। इसके बाद जुड़ेगा, ठीक है, इसके बाद जुड़ेगा plus y square plus y square और फिर उसके बाद आएगा टू वाई। तो टू वाई मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ अभी, यहाँ से आप लिखना चालू कर दिए शुरू से। तो यहाँ पे देखिए फाइव एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स और ये सात और पाँच कितना हो गया, बारह हो गया, बारह प्लस का वाई स्क्वायर और प्लस का टू वाई, यही आपका आंसर होगा। तो ये आप आंसर आप नीचे मिला लेना, आपका आंसर यही होगा। इस तरीके से आप इसे जोड़ लीजिए। तो देखिए सेम टू सेम आपका आंसर मिलेगा। क्वेश्चन नंबर पाँच के अंतर्गत देखिए five x square plus y square, अभी मैंने सही नहीं करा था लास्ट वाला पद, तो लास्ट आप पद फिर से मतलब एक स्टेप आगे बढ़ा दीजिए, तो मैंने उसे क्रम में लगाना भूल गया हूँ, तो आप उसे लास्ट में बढ़ा बढ़ा लीजिए पद को। वैसे तो आपका सब सेम ही सेम है, देखिए सब सेम मिला सकते हैं आप। ठीक है, तो वो लास्ट वाला जो पद रह गया जैसे हमें मैच कराना था वो हमने नहीं कराया, तो आप करा सकते हैं। इसमें जो भी था ये क्वेश्चन था ना, तो इसमें क्या करना था आपको, पहले एक्स स्क्वायर का पद रखना है जैसे फाइव एक्स स्क्वायर, उसके बाद आपको बाई स्क्वायर वाला पद रखना है, तो ये आ जाएगा आपका बाई स्क्वायर। ठीक है, इसके बाद आपको एक्स का पद रखना है तो टू एक्स, फिर वाई का पद रखना था तो टू वाई। ठीक है, उसके बाद आपके बारह थे तो बारह लिख देने। इस तरीके से आपको मैच और कराना है। बाद में आपको एक स्टेप आगे बढ़ाना था जो कि मैंने नहीं बढ़ाया था, आ, मैं भूल गया हूँ, तो आप बढ़ा लीजिए उस पद को, ठीक है। इसके बाद आप क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए क्या कहा हुआ है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला है कि व्यंजक इतना और इतना को जोड़िए, तो आप आसानी से इसे जोड़ सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इसमें देखिए अलग अलग से पद लिखे हुए हैं, पर आपको जोड़ने के लिए आपको सही से लिखने हैं। जैसे पहला लिखा हुआ है फाइव एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस में टू वाई प्लस में नाइन लिखा हुआ है। इसी प्रकार से आपको एक्स स्क्वायर वाला पद पहले रखना है, इन्होंने लास्ट में रखा है, इससे में लेन देन नहीं है, इसे उठा के शुरू में रख दीजिए इसे एक्स स्क्वायर प्लस फिर थ्री बाई थ्री एक्स लिख देना है, उसके बाद आपको टू लिख देना है, ठीक है। अब इसमें देख लीजिए, इसमें आप जोड़ेंगे तो ये इलेवन हो जाएगा और प्लस में ये फाइव, ये ये एक्स है, मैंने बाई लिख दिया, सॉरी, ये आपका एक्स है, यहाँ पे यहाँ पे आपका ये एक्स था, मैं फिर से लिख देता हूँ इसे, ठीक है। तो ये ये था five x square plus two x plus में नाइन और इसके बाद था आपका एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स और प्लस में टू, इस तरीके से आपका तो ये इलेवन हो गया, प्लस में इसे जोड़ेंगे तो ये फाइव एक्स हो गया, फिर इसे जोड़ेंगे तो आपका ये हो गया सिक्स एक्स स्क्वायर, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन के जोड़ सकते हैं। और ये यहाँ से लेकर के आप ये हमने आपको फाइव तक करा दिया है, सिक्स तक करा दिया है शायद। अब इसके बाद आप ये क्वेश्चन सभी जोड़ लीजिए। जोड़ने के बाद आपको घटाना है, घटाने का एक मैं बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो घटाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, इसमें केवल साइन चेंज करना है इनका बस। तो इसमें देख लीजिए, मैं क्वेश्चन नंबर आपको सेवन ले ले रहा हूँ, इसे मैं घटा दे रहा हूँ, जैसे फाइव एक्स प्लस में नाइन और इसमें से हमें घटाना है, यानी ये प्लस वाला रख लीजिए यहाँ पे और माइनस का मतलब प्लस का टू बाई, इसे हमको घटाना है। तो देखिए इसमें क्या करना है हमें, ये ये माइनस का साइन यहाँ पे रखना है, यहाँ पे माइनस का साइन कर देना है घटाने के लिए, तो ये हो जाएगा फाइव एक्स और ये हो जाएगा आपका पूरा कितना, ये माइनस का सेवन चला जाएगा नाइन में से, तो प्लस का टू हो जाएगा और माइनस का टू वाई हो जाएगा। इसे एक पद और लिखना है तो क्या लिखना है, फाइव एक्स माइनस का टू वाई और आपका प्लस का टू, इस तरीके से आपका ये आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से आप सभी जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन दिख रहे हैं उन सबको आसानी से घटा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपका एट हो गया, नाइन हो गया, टेन हो गया, इन सबको आप घटा लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ से उत्तरमाला जो है यहाँ से आप आंसर इसके मिला सकते हैं। तो ये देखिए मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया है, यहाँ से सभी आंसर आपने मिला लीजिए, आसानी से इनको क्वेश्चनों को कर सकते हैं, ठीक है। आगे के जो बहुविकल्पी क्वेश्चन है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, कितना है, दो बहुविकल्पी क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं है, इसे भी मैं करा दे रहा हूँ और वीडियो को समाप्त करता हूँ, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे तो इसमें इन्होंने कहा है कि इसका हल बताइए क्या हो सकता है।
तो इसमें बाई का मल्टीपल अंदर कर दीजिए, इसमें जेड का मल्टीपल अंदर कर दीजिए, इसमें एक्स का मल्टीपल कर दीजिए, ये सभी आपस में कट जाएंगे, सौ परसेंट कट जाएंगे और इसका आंसर आएगा कितना, जीरो इसका आंसर आएगा, बचेगा नहीं, जीरो आंसर आएगा इसका, ठीक है। तो ये जब आप करेंगे तो ये सभी कट जाएंगे और इसका आंसर कितना हो जाएगा, जीरो आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से आप देखो, जैसे मैं करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। देखिए जैसे इसका इसमें अंदर मल्टीप्लाई करा तो ये हो जाएगा कितना, मैं यहाँ लिख देता हूँ बड़े बड़ा, ठीक है। तो बाई जेड हो जाएगा ये, ठीक है। उसके बाद आपका ये हो जाएगा माइनस का लग जाएगा साइन एक्स वाई हो जाएगा, उसके बाद प्लस का, प्लस का यहाँ पे जेड एक्स हो जाएगा और माइनस का बाई जेड हो जाएगा, अंदर मल्टीप्लाई करेगा ये जेड तब, ठीक है। उसके बाद फिर प्लस का एक्स वाई हो जाएगा, उसके बाद फिर माइनस का एक्स जेड हो जाएगा। इस तरीके से आप, आप देख लीजिए, देखिए यहाँ जेड एक्स प्लस का है, यहाँ माइनस का कट गया, यहाँ पर बाई जेड यहाँ माइनस का है और बाई जेड यहाँ पर प्लस का है, ये भी कट गया। इसके बाद ये भी कट गया, जब दोनों सब कट गए तो कितना रह जाएगा आंसर, जीरो रह जाएगा। तो ये जीरो ही आंसर मैंने बताया, जीरो आंसर इसका आएगा। इसके बाद आपका देखिए लास्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में बताया गया है कि इनका योगफल निकालिए, तो इनको जोड़ना है बस। तो अभी जोड़ना तो मैं आपको सिखा ही चुका हूँ, आप फिर देख लीजिए, फिर लिख दे रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस का टू एक्स वाई और प्लस का नाइन वाई स्क्वायर। तो इसे इस तरीके से मत लिखिए, इसे आप पहले ही घातों क्रम में सही कर लीजिए, ठीक है। तो इसको मैं पहले ही सही कर लेता हूँ, ठीक है। देखिए किस तरीके से आपको करना है, तो इनको पहले से कर लीजिए, यानी पहले से लिखते हैं हम एक्स स्क्वायर, इसे हम क्या लिखते हैं एक्स स्क्वायर, ठीक है। देखिए एक्स स्क्वायर, इसके बाद हम लिखेंगे इसे प्लस में nine y square, nine y square, ठीक है। इसके बाद हम लिखेंगे इसे माइनस का टू एक्स वाई, ठीक है। इसके बाद हम दूसरा पद लिखेंगे, तो एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर का पद रखेंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, माइनस का साइन लगाना है, माइनस के एट वाई स्क्वायर इसके नीचे रखने हैं। इसके बाद जो एक्स टू एक्स वाला जो पद है ना, ये जो है आपका टू एक्स वाई, तो टू एक्स वाई पद को यहीं रखना हमें, टू एक्स वाई। अब इसमें क्या कहा इन्होंने, योगफल बताइए, चलो योगफल बताते हैं इसका। तो ये तो कट जाएगा आपस में, यहाँ पर क्या बचेगा, तो यहाँ पर बचेगा केवल प्लस का बाई स्क्वायर और ये हो जाएगा two x square, two x square plus y square, ये आंसर आएगा आपका। यहाँ पे कौन से में है, तो ये आप देखेंगे तो वन नंबर में है ये आपका, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। इसमें जो इतने क्वेश्चन हैं, इन क्वेश्चनों को मैंने कहा है आपको घर से करना है। कितने क्वेश्चन, केवल तीन क्वेश्चन करने हैं ये वाले।
एट से लेके दस तक के, ठीक है, इसको करिए और अगर ना आए तो आप पूछ सकते हैं, पहली बात आसानी से निकाल सकते हैं। और इसके सभी के आंसर जो हैं एट और नाइन टेन के, तो ये रहे एट और नाइन टेन के आंसर, आप इनसे इन्हें मैच कर लीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही और ये आपका टॉपिक पूरा थर्ड ख़त्म हो गया है और इसके बाद टॉपिक नंबर फाइव फोर चलेगा, तो आप उसके लिए तैयार रहिए। और वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों का शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.